नमस्कार जहिन साथियों ये वाफिर से आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों ने खुप अभी देखा होगा नियोज में सुना होगा बहुत चर्चा में है कि फिलिस्तीन ने इसराइल पे चड़ाई कर दिया है इसराइल के हजारों लोग मारे गए फिर बदले में इसराइल ने भी चड़ाई किया फिलिस्तीन का जो गाजा पट्टी वाला इलाका है वहाँ जहां पे हमास की सरकार है तो हमास और इसराइली सेनाओं में युद्ध चल रहा है इस समय यह 7 अक्टूबर को सुरू हुआ है इसराइल नहीं जानता था लेकिन 7 अक्टूबर को उसने अचानक आक्रमण कर दिया और बड़ा नरसंगार हुआ तो 20 अस्तर पर यह बहुत चर्चा में है तो आम नागरिक इसको नहीं जानते तो अगर आप पूरा नहीं जानते हैं अच्छे से नहीं जानते हैं तो मैं आपसे रिक्विस्ट करूँगा इस वीडियो को पूरा देखिएगा मैं आपको संशि मैं आपको बताऊंगा देखिए आप जानते हैं इस दुनिया में सात महादीफ हैं जिसमें से एक महादीफ हमारा है एसी इसा ने बहुत सारे महादीप में इसके काफी पूरब में जाएंगे तो अपना देश हिंदुस्तान है मैप में देख सकते हैं, यह इस तरह से दो हिस्से बाड़ देते हैं, तो अब यह इस इसराइल के दो हिस्से हो गए, यह कब हुए मैं भी आपको आगे बताऊंगा, पहले आते हैं कि यह मामला है क्या उसके बाद, इसराइल है यह देस, यह भुमत सागर और जार्डन नदी क बीश में बसा हुआ यहां पे एक जो देश था उसका नाम था फिलिस्तीन जो आज दो भागों में बढ़ गया है जो युद्ध की कगार पर है युद्ध हो रहा है इस देश में मुख्य रूप से तीन धर्मे की लोग रहते थे ठीक है तीन धर्मे की लोग कौन-कौन से इसाई और मुस्लिम तीन धर्मे के लोग यानि ये तीनो धर्मों की जन्मस्थली भी है इसराइल यरुसलेम का जिक्र बाइबिल में भी हुआ है बाइबिल में पूरी असपस्ट एकदम कहानी लिखी गई है कि जो इसराइल है वहाँ पे यहुदी धर्म में जो थे उनका लड़का इसा मसी जो की यहुदी था वो उसने बाद में इसाई धर्म को स्विक्र के जन्मस्थली है ये तो इसाईयों का उत्पत्ति अस्थल है यहुदीयों को था ही और मुस्लिम भी अपना यहां पे दावा करते हैं तो तीनो धर्म के लोग रहते थे हुआ क्या कि जब यहुदी जहां जहां रहते थे वहां उनको सताया जाने लगा तो जब यहुदियों को सताया जाने लगा तो वो भाग करके यहां पे गये खिलिस्तिन में सरण लिये उनको सताया क्यों जा रहा था उनको इसाई लोग इसलिए सता रहे थे उसकी बहुत रोचक कहानी है तरह से उनको प्रताणत देखेर के उनको मारा गया जो लिखा गया है कोई भी सामान इब्यक्ति अगर देखेगा पढ़ेगा तो इद्दम बिचलित हो जाएगा उनको कीले ठोक दी गई थी काटों करतास पहनाया गया और ऐसे छोड़ दिया गया था फिर सडी पर वो अंधर लोगों ने हमारे इसामसी को इस तरह से प्रताड़ित किया था तो एक मेंटल्टी बने हुई है तो आम तोर पर यूथ होता रहता है मुस्लिम उसे होता ही रहता है तो जब यहुद्यों को इसाई कंट्रियों से भगाया जाने लगा तो लोग अपने एक तरह से मूल गए उसके बाद होता क्या है कि अंग्रेजों का पूरे विस्व अस्तर पर एक तरह सामराज था उनके सामराज में कभी सुर्य अस्त नहीं होता था एक जगह होता था दूसरे जगह मतलब कहें न कहें सुर्य निकला रहता था भारत भी अंग्रेजों का है गुलाम था फिल स्टीन में अंग्रेजों का सासन था तो अंग्रेजों ने क्या काम किया कि इसको दो भागों में बाट दिया मतलब सरण दे दिया इन लोगों को यहुदियों को भी कि एक तरफ आप रहो एक तरफ वो लोग रहें इस तरह से मतलब स्विकार कर लिए अंग्रेजों ने लेकिन यहां की जो जनता थी वो नहीं स्विकार कर पाई थी इस चीज को और इस तरह से 14 मई को 1948 में इसराइल के अस्थापना हुई इसराइल देश के अस्थापना को इसराइल पर चढ़ाई कर दिये कई देश जैसे उसमें से जार्डन थे यह आपका मिस्र था इराग था इन लोगों ने मिल करके इसराइल पर चढ़ाई कर दिया चढ़ाई कर दिया तो इसराइल को लड़ना पड़ा अब चुकि इसराइल के भी बहुत सपोर्टर थे तो उन लोगों ने क्या किया, इसरायली इन पर भारी हो गए, और फिर क्या हुआ है, कि लग्बख साढ़े साथ लाग फिलिस्तिनियों को इसरायलीयों ने बाहर भगा दिया, बेदखल कर दिया, यानि अगर वो लोग युद्द ना करते, तो हो सकता है कि फिलिस्तिनी, आई सभी लोग आपस में रहते जिस तरह से थे कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन जब यहुदी यहां पर बस गए अंग्रेजों के काराण तो मुसलिमों ने भी रोत किया मुसलिम जनता ने उसके बाद इतने देश मिल करके चढ़ाई भी किये उनको युद्ध करना पड़ा और साड़े साथ लाख फिलिस्तिनियों को बेदखल कर दिया और काफी मतलब जगहों पर उसने अपना अधिकार बना लिया तो यहां पर यह जो अस्थान है यह है इस्राइल मैं लिख रहा हूं यहां पर इस्राइल ये वाला स्थान ये इसराइल है पूरा ये दोनों फिलिस्तीन है ये भी फिलिस्तीन है ये जो फिलिस्तीन का हिस्सा है इसका नाम है बेश्ट बैंग बेश्ट बैंग इसका नाम है और ये वाला जो हिस्सा है इसका नाम है गाजा पट्टी गाजा पट्टी निशला हिस्सा यह और बीच में एक रेखा है जो इन दोनों को बाड़ती है इस रेखा का नाम है आर्मी 27 रेखा आर्मी 27 रेखा जो गाजा पट्टी और विष्ट बैंक को बाड़ती है तो यह इसरायल है यह गाजा पट्टी है और यह विष्ट बैंक अब ये हो गया ठीक है ये चल रहा था उसके बद जब यहां से जो फिलिस्तीन बेदखल हुए थे मतलब बाहर चले गए थे या तो यहां आके बस गए थे या फिर और बाहर चले गए थे उनको हमेशा यह लगता था कि इसराइल ने जबरन हम पर कबजा किया है हमारे ही देश से हमको बेदखल कर दिया है और बाहर से आ करके यहुदी लोग यहां पर अपना एक नया देश बना लिए है तो उनको हमेशा जो यह कबजा किया हुआ अस्थान था उसको छुणाने की उनके मन में ललक थी यहां पर इसको आजात कराना चाह रहे थे यहां पर एक असथान है जिसका नाम है एरुसलेम बाइबल में ये कहा जाता है लिखा है यहां पर एक तान है पूरी दुनिया की इसाईयों के लिए सबसे पवितर स्थान है आप जानते हैं दुनिया के सबसे बड़े धर्म में इसाई धर्म में आता है इन्हें कि सबसे ज़्यादा अनुयाई इसाई धर्म के हैं इसका मतलब इस अस्थान का कितना महत्व है और यह जो यरुसलेम है इस पर दोनों लोग दावा करते हैं यह बार्डर पे है इसराइल अपनी राजधानी मानता है और फिलिस्तीन भी अपनी राजधानी मानता है यह वाला हिस्सा फिलिस्तीन के उसमें है और यह नीचे वाला हिस्सा इसराइल के अंडर में है तो ये रिसुलिम को लेकर ही बहुत विवाद होता है तो देखिए जो फिलिस्तिनी लोग बेदखल हुए थे उनका एक नेता था उसकी मनसा थी कि हम इसको आजात कराएं हमेशा से तो हुआ क्या कि 1970 के दसक में 1970 ये 49 की बात है उसके बात ठीक है चलता रहा 1970 के दसक में एक फतह नाम का संगठन बनाया गया और इसके मुखिया थे यासीर अराफात यासीर अराफात फतह के संगठन के अधर्श थे एक तरह से और इनका मतलब ये मानना था ये कह रहे थे लोगों से गोशड़ा कर रहे थे कि हम फिलिस्तिन को आजात कराएंगे और इसलिए इन्होंने एक संस्था बनाई जिसका नाम रखा PLO PLO को अगर मैं बिस्तार में बागवता हूँ इसका फुल फार्म होता है फिलिस्तिन फिलिस्तिन लिबरल लिबरल आरगनाइजेशन ये इसका फुल फार्म है तो फिलिस्तीन लिबरल, अब नाम से ही लग रहा है लिबरल, मतलब आजाद, फिलिस्तीन को आजाद कराने वाली संस्था है ये, और इसके अध्यक्ष यासिर अराफात, इस संगठन का उदेश ये था कि हम अपने देश को आजाद कराएंगे इसराइलियों से, क्योंकि वो लोग बाहर से आ करके बस गए हैं, तो इसके बदले में वो लोग आक्रमण करते, उसका वो लोग जवाब देते, ऐसे ऐसे ही चलता रहा, जगा-जगा, जन सभाय करते, और ये 70 से 93 तक चला, 1993 तक चला 1993 में एक समझहोता हुआ किसके किसके बीच में यासिर अराफात और इसराइल के प्रधान मंतरी नासिर के बीच में छिक नासिर इसराइल के प्रधान मंतरी थे पियम थे नाजिर उनके और यासिर अराफात के बीच में यानि कि पीलो के बीच में एक समझाता हुआ, इस समझाते को सांती समझाता नाम दिया गया, इसमें ये कहा गया कि दिखिए हम लोग लड़े जगड़ेंगे नहीं, हम लोगों का अपना अलग अलग देश है, आप वहाँ पे हैं, हम यहाँ पे हैं, क्यों लड़े जगड़े आराम से सान्ती में रहें इसलिए इसको सान्ती समझहोता नाम दिया गया और इस समझहोते को पिलो मान भी गया पिलो के जो अधिर्च थे यासी रड़ाफात उन्हों ने कहा कि ठीक है हम अब युद्ध नहीं करेंगे हम उग्रबादी संगठन ग्रूप में नहीं काम करेंग हम दंगे नहीं करेंगे ठीक है मान गया लेकिन होता क्या है आप जानते हैं कोई भी जो संस्था होती उसके अंदर कई गुट होते हैं जैसे हमारे भारती राष्टी कंग्रेस बाद में दो भागों बट गया था न नरम दल और गरम दल था तो एक ही संगटन एक ही तरह के ले झाले जाते ते हां को दुख था कि हमारर देश्ट छेंझ लिया गया है लेकिन वो से युद्ध करके उसको नहीं हश्यूकर ले लेकिन एक दूसरा ज चाहताए दया हिसे हो गयाँ हमको आटेक करने पड़ेंगे और 1987 में इस यह में एक नया गुठ बन गया था जिसका नाम था हमास के नाम था हमास जिसने अभी अटेक किया है हमास 1987 में ही बन गया था और जब यह सांती समझोता हुआ था उसके पांच महीने पहले इसने आत्मधाती पहला हमला भी किया था आत्मधाती हमला पतलब स्वयम बं लगा करके कहीं कुछ जाना खुद भी मर जाना और दूसरे लोग भी मरें यह हुआ था तो जब यह सांती समझोता हुआ तो यह चीज इसको हमास को पसंद नहीं था यानि हमास के जो संगठन था वह पसंद नहीं था तो देखिए जो पील सबस्ताम नहीं सब्सक्राइब कर सर फ्लस्तिण नेशनल पाथर इसका क्या काम था और हमास क्या का मस्ताइब हमास का फुल फार्म होता है ये इसका फुल वार्म है हमास का और इसका क्या नाम है फिलिस्तीन नेशनल अथार्टी इसका जो काम था वो ये था कि हम बहुत युद्ध वगरा नहीं करेंगे ये थोड़ा सांती बाला बतो इसको सांती पसंद थी समझोता वादी संगठन था इसलिए इन से पढ़ते नहीं थी और हमास में जितने लोग थे सब उग्र सुभाव के थे गरम दल के थे गरम खोन के थे तो हरकत अल मुकाबला मुकावामा अल इसलामिक जो संगठन हमास बना इसको किसने बनाया इसको बनाया मौलाना सेख अहमद मौलाना सेख अहमद यासीन ये एक तरह से इसके संस्थापत थे हमास के तो आप समझे पियने भी चाहता है कि हम फिलिस्तीन को आजात कराएं अमास भी चाहता है कि हम फिलिस्तीन को आजात कराएं लेकिन दोनों के रास्ते थोड़े अलग अलग है इसलिए इन लोगों ने फिलिस्तीन को दो भागों में बाट लिया मैं आपको बहुत साठ करने बता रहा हूँ ये जो इलाका है जिसका नाम है गाजा पट्टी गाजा पट्टी इस पर 2005 तक एक तरह से इसराइल का ही सासन था समझ रहे हैं 2005 तक इसराइल का ही सासन था यहां पर फिलिस्तीन के वल मतलब यही रोल था यहीं पर था गाजा पट्टी लेकिन सासन था इसराइल का 2005 में इसराइल ने इस पर कबज़ा अपना छोन दिया इतना युद्धनर संगार होता था छोन दिया अपना तो इस पर 2005 से ही सासन हो गया हमास का गाजा पट्टी पर ठीक हमास के सरकार चलती है यहां पर तोधान मंत्री होते हैं सारा काम होता है और यह वाला जो इलाका है विष्ट बैंक इस पर सासन है पियलो का पियलो के सरकार चलती है यह दोनों फिलिस्तीन ही है एक तरह से और ये इसरायल है अब जो हमास है वो चाहता है कि हम इसको नस्तर नाबोद कर दें इसलिए हमास ने 1988 में अपना एक चार्टर बनाया यानि कि एक घोषड़ा पत्र बनाई और उस घोषड़ा पत्र में साब साब लिखा हमास ने कि हम इसरायल को मिटा देना चाहते और वहाँ पर फिलिस्तीन का सासन लाना चाहते है नहीं हमास का सासन लाना चाहते है और वो हमेशा राकेट से हमला करता रहा है बहुत बार हमला किया है अभी सन 2021 में भी हमला किया था 4000 राकेट दागे थे इसरायल पर अलाकि यह हमेशा इसराइल से हार जाता है हमास अभी जो साथ अक्टूबर को हमला हुआ है हमास नहीं हमला किया है पांस जार राकेट लागे गए है और बदले में इसराइल ने भी इस पर अटेक किया है और इसकी बड़ी बुरी दसा है इस समय अगर मैं इनके फांडिंग क बात करों तो पूरे वर्ड अस्तर पर जो पियलो है उसको तो विस्ट बैंक जो है वो कुछ मदद भी करता है लेकिन यहां पर गाजा पट्टी जो सास्तन है हमास का उसको कोई मदद नहीं करता क्योंकि 1997 में ही अमेरिका ने इसको आतंगवादी संगठन के रूप में घोस इसको भी कुछ भी करते यहां के लोगों की जनता मतलब यहां पर जो लोग है वो बुख मरी यहां पर पर होंखों मरते हैे 2008 सतर की जो संस्था हैं हमारी यानो जो बनाई गयी है वहां के बहुत साही बढ़ी बढ़ी ऑड़ी संगठन है वह यहां खाना पहुंचाते हैं नहीं तो ये लोग भूख से मर जाएं दोहजार चार में ही इसराइल की सेना ने यासीन को मार गिराया यानि जो हमास के संस्थापक थे मौलाना सेक्ष आहमाद यासीन इनको 2004 में इस इस पर कबजा छोड़ने के पहले हैं एक तरह से इसराइल ने इनको मार दिया था 2006 में घटना घटी थी 2006 में हुआ कि यह जो हमास है यहां के सरकार ने मतलब यहां के लोग चुकि आतंगवादी जैसा है इनका तो यह लोग इसराइली सायनिक को गिरुपतार कर लिए थे तो बदले में इनकोंने मांग किया था इसराइल के सरकार से कि आप हमारे 1000 नागरिक छ एद्ये लटाने पड़े थे इस तरह से हमेशा यह इस्पर अट्यएक करता है यह इसका जवाब जहता है अब चोटे-छोटे-छोटे-वाटे अले लेकिन भी ही चर्च में रहते हैं हमेशा युद्ध होता है युद्ध होने के कारण यहूरी इसाई और मुसलिम तीनों वो अपना ये धर्मस्थल माना जाता है, यानि ये तीनों की धर्मस्थली है, एक तरस, तीनों की उत्पर्ति का ये केंड्र है, बिस तुसतर की बार करें तो जितने भी Christian यहुदी देश है और यहुदियों से ही इसाई की उत्पर्ति हुई है इसलिए इसाई यहुदी हाला कि यह तीनों एक ही ब्रांच के माना जाते हैं अगर आप वर्ल्ड हिस्टिय में पढ़ेंगे तो मतलब मुस्लिम इसाई और यहुदी यह तीनों जो है ओल्ड टेस्टामे में के वल्ल इसाई कि है तो पूरी नियु टिस्टामें गॉड टेस्टामेंट दोन मिला देंके तो ठीब्राहीं की के प्रधान मंत्री वहां के प्रधान मंत्री से बात किया जर् suicidal के दास्वासन दिया और एकदम साफ-साफ कहा हम पिसराइल के साथ है येनि हम आपके साथ है जब जरुरत पड़ेगी तो हम आपकी मदद करेंगे करने के मतलब हमापको युद्सामयगरी भी भी बैसाट होने के मतलब यह होता है तो खुले मन जैसे भारत इसराल के साथ हमेशा रहा है both जितने मुस्लिम कंट्रियां है वो भी सभी नहीं गटर मुस्लिम पिनियां जैसे कि इराग तो यह से कंट्रियां कुछ हुले मन से कुछ गुक्त रोप से फिलिस्तीन की समर्थक है फिलिस्तीन को काफी मुस्लिम कंट्रियां अंड भी प्रवाइड कराती है पैसा भेजती है एक तरह से काफी और इस्राइल का जो है उसकी टेकनोलोजी तो सरवत्तम है ही उसकी टेकनोलोजी यहाँ यह को भी मिस कर सकता है हलाकि अभी अभे पर अंचानक हुआ लेकिन फिर वह लोग इतना है जवाब देना जानते है observing यूद्धफ चली उसकी टेकनोलोजी है उसको मदद मिलती है लेकिन इनके मदद गार मामला मामला धार्म को लेकर करके हैं उस प्रतिष्ठा को लेकर के इसलिए युद्ध को रहा है यहां पर आज मैं आपको बहुत संशिप्ट में बताया अगर आपकी मनसा होगी आप चाहेंगे तो मैं इसको बहुत विस्तार में मैंने बहुत साथ करने बता है कम सकम अगर मैं इसको पूरा विस्तार में आपको पढ़ाता कि कैसे इसरायल में इसा मसीख का जन्म हुआ क्यों उनको मारा गया क्यों उन्होंने एक नया धर्म बनाया फिर क्यों यरुसलेम को ही धर्मस्तरी आज भी गोशित किया गया जबकि वह इतना विवादित सेंटर रहा है यह सब कुछ बहुत डिटेल में आपके इच्छा होगी तो मैं आपको बताऊंगा अन्य था इतने से कितने दिन दर चला और इसका परिडाम किया हुआ कितना नुक्सान हुआ इससे क्या विश्वस्तर पर प्रभाव पड़ेगा इसका क्या भारत पर प्रभाव पड़ेगा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धंग्या